इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Kabz End Granules कब्ज और इससे संबंधित समस्याओं को कम करने में मदद कर सकता है। इसमें सेना के पत्ते, हरीतकी, यष्टिमधु आदि जैसे घटकों के मिश्रण के साथ बारह हर्बल सामग्री शामिल है जो आंत्र स्तर को ट्रिगर कर सकती हैं और एक उत्तेजक रेचक प्रभाव है। यह नियमित उपयोग के लिए उपयुक्त है और कब्ज और संबंधित समस्याओं को खत्म करने में मदद कर सकता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, सेना एक उत्तेजक रेचक के रूप में कार्य करती है और कब्ज से राहत दिलाती है। दो, हरीतकी एक प्राकृतिक रेचक है जो कब्ज को कम करने में मदद कर सकता है। तीन, काला नमक इस न एंटीस्पास्मोडिक एजेंट। चार, सेंधा नमक can help in relieving indigestive and bloating. पाँच, स्वार्जिकसरा नाराजगी दूर करने के लिए एक एंटासिड के रूप में कार्य करता है। छह, निसोट एक प्राकृतिक पाचक जड़ी बूटी है जो कब्ज, दर्द, सूजन और गैस को कम करने में मदद करती है। सात, पेट की शिकायत के लिए यष्टिमधु मददगार हो सकता है। आठ, सोंठ पाचन को बढ़ावा देने के लिए एक पाचक वायुनाशक जड़ी बूटी है। नौ, अजवाइन एक एंटीस्पास्मोडिक, कार्मिनेटिव और एंटीफ्लैटुलेंस के रूप में कार्य करता है। दस, जीरा एक एंटीफ्लैटुलेंट एजेंट के रूप में काम करता है और दर्द से राहत दिलाने में मदद करता है। ग्यारह, अरंडी का तेल मल त्याग में मदद करने के लिए आंतों की गति को बढ़ाकर काम करता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।